तो हेलो गाइस, कैसे आप सभी लोग, स्वागत है एक और न्यू गेम प्ले में। और आज हम दोबारा से खेलने जा रहे हैं last day rules survival. तो गाइस आज आप लोग देख लिए हैं कि मैं कहाँ पे आ चुका हूँ। ये है ऑपरेशन बेस, और ये मेरा ऑपरेशन बेस नहीं है, ये है इराकी भाई का ऑपरेशन बेस, ठीक है, जो कि मेरे दोस्त है। तो मैं काफ़ी दिन से इनका ऑपरेशन बेस देखना चाहता था गाइस, ठीक है, क्योंकि एसके ने बहुत ही ज़्यादा तारीफ़ की थी कि इराकी भाई जितनी लूट अभी तक मैंने किसी के ऑपरेशन बेस में नहीं देखी, ऐसा एसके ने मुझे बताया था। तो आज मैं इराकी भाई का ऑपरेशन बेस देखने के लिए आ गया हूँ गाइस। तो मैं देख रहा हूँ, तो इसलिए मैंने सोचा कि आप सभी को भी दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे क्या है भाई, सबसे पहले इराकी भाई ने वहाँ हेलीकॉप्टर से मुझे कार में बिठाया और यहाँ पे लेकर आए हैं। अब पूरा मतलब ऑपरेशन बेस इराकी भाई हमें घुमाएंगे। वैसे इराकी भाई इंडियन नहीं है, ठीक है, तो इसलिए थोड़ा मतलब लैंग्वेज समझने में थोड़ी दिक्कत होती है, लेकिन हम डिस्कॉर्ड पे बातें कर लेते हैं ट्रांसलेशन करके। तो गाइस ये आप लोगों ने समझा ये क्या है, पता चला आपको कुछ? ये है मतलब कि यहाँ पे इराकी भाई ज़ॉम्बी बुलाते हैं, ज़ॉम्बी रेड होती है ना, वो करते हैं यहाँ पे। और इन्होंने इलेक्ट्रॉनिक टूरेट लगा रखा है, तो मतलब ज़ॉम्बी इससे किल हो जाते हैं डायरेक्ट बिना कोई दिक्कत के। एक नया फार्मूला है ये गाइस, अगर हम लोग भी चाहे तो अपने ऑपरेशन बेस में बना सकते हैं। बस थोड़ी सी लगन, थोड़ी सी मेहनत और एक गर्लफ्रेंड का साथ हो आपके, तो आप लोग भी ये कर सकते हो, मतलब बना सकते हो ऑपरेशन बेस ऐसा का ऐसा। तो यहाँ पे इराकी भाई अभी मुझे रोबोट पे ले आया है यार। वैसे रोबोट चलो हाँ ठीक है, मतलब कि इनके ऑपरेशन बेस में रोबोट है, लेकिन अभी मेरे दिमाग में एक बात आ रही है कि इराकी भाई मुझे ऑपरेशन बेस में रोबोट दिखाने के लिए क्यों लाए हैं? इस रोबोट में कुछ है क्या गाइस? अभी तक मुझे पता नहीं चल रहा यार। तो मैंने तो ये सोचा कि इराकी भाई यहाँ पे रोबोट तो मैंने देख लिया है, अब और जगह लेकर चलो, लेकिन अभी वो कुछ और बताना चाह रहे हैं जो मैं समझ नहीं पा रहा हूँ गाइस। कुछ ना कुछ है यार इस मतलब इस रोबोट में। ओ गाइस यार अब मेरे जाके थोड़ा बहुत समझ में आया कि ये जो मतलब रोबोट है ना, इसमें स्टोरेज है और स्टोरेज में कुछ ना कुछ है। भाई साहब मेरी तो आंखें फटी की फटी रह गई गाइस। ये देखो इसमें क्या है, इतनी स्टील है, और ये कोई मतलब ऐसे ग्लिच से नहीं बनती है, मतलब इतनी फार्मिंग की है इराकी भाई ने, इतनी स्टील रखी है यार, बिना पकी हुई, मतलब कच्ची स्टील रखी हुई है। और ये मतलब ग्लिच से तो बनती नहीं है, ये तो फार्मिंग से ही होती है भाई। इतनी मेहनत करते हैं यार ये, मतलब मैं तो कहीं भी नहीं लगता इनके सामने, मतलब मेरे पास में तो लूट ही नहीं है इतनी। एस के ने बताया था कि तुम्हारे पास तो पच्चीस परसेंट लूट है इनके मुकाबले। तो गाइस आप लोग सोचो कि इनके पास में कितनी लूट होगी, देखते हैं। वैसे मैं एक बात बता दूं, इराकी भाई सर्वर भी खेलते हैं और ऑपरेशन बेस भी खेलते हैं, लेकिन मैं ज़्यादा है ना अब सर्वर ही खेलता हूँ। ऑपरेशन बेस में मेरे लेग होता है ना काफ़ी टाइम से, तो इसलिए मैं अब ऑपरेशन बेस में आना बंद कर दिया। तो उससे पहले की जो लूट है मेरे पास बस वही है, उसके बाद में मैंने लूट करना ही बंद कर दिया ऑपरेशन बेस में, इसलिए भी मैं थोड़ा पीछे रह गया ऑपरेशन बेस के मामले में। तो गाइस अभी कार में बैठा के इराकी भाई ले आए हैं एक और जगह पे।
अब यहाँ पे भी इनकी एक वो बनी हुई है यूनिट, पता नहीं ये किस चीज़ के लिए बना रखी है इराकी भाई ने। चलो अभी देखने के लिए, मतलब देख के पता चलेगा यार कि क्या है यहाँ पे। तो यहाँ पे फ़िश पकड़ने का कुछ बना रखा है इराकी भाई ने। अच्छा मतलब जाल लगा रखे हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे सारा सिस्टम जो अब मैंने देखा है ये है फ़िश पकड़ने का, ठीक है। वैसे फ़िश पकड़ने से होता क्या है यार। यहाँ पे फ्रिज भी लगे हुए हैं, एक बार देखते हैं फ्रिज ओपन करके। भाई साहब कितनी सारी फ़िश भरी हुई है यार गाइस, ये देखो पूरे के पूरे फ्रिज फुल है यार। इसमें भी वही हो गया। हाँ यार मतलब सब में फ़िश है। ए, इसको भी ओपन करते हैं। यहाँ पे लेक काफ़ी ज़्यादा हो रहा है गाइस। अभी आप लोग सोच रहे होंगे कि भाई मतलब टैप करके और आप इतनी देर में ओपन क्यों कर रहे हैं, मतलब फ्रिज का जो भी है लूट वूट। तो यार गाइस मैं क्लिक करता हूँ ना, उसके थोड़े से सेकंड बाद में ओपन हो रहा है सब कुछ। लेग हो रहा है ना इसलिए। अभी मुझे पता है सर्वर भी डिस्कनेक्ट हो सकता है, लेकिन दिक्कत वाली बात नहीं है, ऑपरेशन बेस है, कोई रेड रेड नहीं चल रही जो मतलब डिस्कनेक्ट हो जाएंगे तो दिक्कत हो जाएगी। आ, और इसमें क्या है, ये देखो भाई, यहाँ की जो लूट देख रहा हूँ ना मैं, उस हिसाब से मुझे लग रहा है कि जब मैं मेन लूट देखूंगा ना इराकी भाई की तो गजब की लूट दिखेगी भाई। ये क्या है, ये कैबिनेट है गाइस। कैबिनेट की स्किन देखो अलग टाइप की है बिल्कुल। कैबिनेट में भी देख ही लेते हैं। वैसे ये मेन कैबिनेट नहीं है, मतलब मेन बेस की कैबिनेट नहीं है, लेकिन इसमें भी स्टील और टाइटेनियम रखी हुई है। यहाँ पे डीप रिफाइनर भी लगी हुई है, जनरेटर भी लग, लगा हुआ है और लिफ्ट भी लगी हुई है। इधर की साइड में बालकनी बनी हुई है। ओके, इधर की साइड का नज़ारा वैसे काफ़ी अच्छा है यार, आप लोग यहाँ पे आ सकते हैं घूमने के लिए। वैसे काफ़ी ज़्यादा टेक्नोलॉजी के साथ में बनाया है इराकी भाई ने अपना बेस। और यहाँ पे लिफ्ट लगा रखी है, एक बार मैं देखता हूँ, मतलब हर चीज़ को सोच समझ के बनाया है इन्होंने। और जो इनका मेन बेस है ना, उसके लिए मैंने ये सुना है, मतलब इराकी भाई ने ये बताया था कि इन्होंने कुछ दिन पहले ही मेन बेस बनाया है, ठीक है। पहले अलग था इनका बेस, अब अलग कर दिया है। जब ये गोल वाले मतलब बेसल आई ना, गोल वाला बेस आया अपडेट के बाद में, उसके बाद में इन्होंने नया बेस बनाया है, क्योंकि उसमें गोल बेसल भी लगी हुई है। इसमें रेसिपी रखी हुई है, इसमें लिफ्ट रखी हुई है, लिफ्ट का भी स्टोरेज करना पड़ता है कि यार। इसमें चेचिस रखे हुए हैं हेलीकॉप्टर और कार के। यार ये क्या आइटम है यार गाइस ऊपर के जो दिखाई दे रहे हैं ऊपर की लाइन में, पता नहीं यार, मुझे तो पहली बार देख रहा हूँ मैं तो। और ये देखो वो इजी हम लोग सर्वर में किल करते हैं ना, वो भी रखे हुए हैं। मतलब इराकी भाई ने या तो ट्रांसफ़र किए होंगे सर्वर से या फिर शॉप से ख़रीदे होंगे, दोनों में से एक काम तो किया है। एमओ की भी कोई कमी नहीं है।
वाह यार, काफ़ी सारी एमओ है और शॉटगन भी रखी हुई है। जी करता है ये सारी की सारी एमओ मैं खा जाऊं। ये देखो फोर एक्स स्कोप भी रखे हुए हैं और रेड डॉट भी। ये वो मतलब पानी के अंदर चलने की आर्मर है। मैं क्या है गाइस, बिल्कुल सिंपल भाषा में बोल देता हूँ, कोई फ़र्क नहीं पड़ता यार। देखो आप हंसो तो हंसो, मुझे फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है, लेकिन मज़ा उसी बात में आता है। ऐसा अगर इंग्लिश झाड़ेंगे ना तो फिर बढ़िया नहीं लगेगा। इसमें वायर रखे हुए हैं, इसमें इलेक्ट्रॉनिक पार्ट्स है यार, और इसमें गन पाउडर, और इसमें वुड, और इसमें स्टोन। स्टोन किसी को खाना है तो बोल देना मुझे। इसमें क्या है यार? अच्छा ये मतलब वो है डेपो बॉक्स, एक तरह से मतलब बाहर से कुछ भी लूट वूट करके आते हैं, डायरेक्ट इसमें भर देते हैं इराकी भाई। यार मुझे भी लगाना चाहिए ऐसा बॉक्स। इधर की साइड में लिफ्ट है। चलो यार गाइस अब नीचे की साइड में आ गया हूँ मैं वापस। अब चलते हैं यार यहाँ से, ठीक है, नहीं तो ऐसे मतलब अगर हर चीज़ में देखूंगा ना तो लगभग पचास मिनट का वीडियो हो जाएगा फिर ये। तो मैं बुलाता हूँ इराकी भाई को। यहाँ पे भी कारें खड़ी रहती है इराकी भाई की। चलो तो जल्दी से चलते हैं, एयरपोर्ट के पास में इनका बेस है, एसके ने बताया था। अब देखे देखता हूँ मैं भी जाके, मैं तो पहली बार देखूंगा यार। वाह यार ये गाड़ी शानदार है यार गाइस। ज़ॉम्बी भी पीछे पीछे भाग रहा है यार, उसको भी ये गाड़ी चलानी है। चलो तो गाइस अभी जल्दी से निकलते हैं, एयरपोर्ट की तरफ ही जा रहे हैं इराकी भाई भी। तो इससे मुझे अंदाज़ा हो गया कि यार मतलब एसके ने सही बताया था, इराकी भाई का जो बेस है, मेन बेस, वो एयरपोर्ट के पास में है। तो ये आ गया गैस स्टेशन। पेट्रोल तो भरवा लो यार, कहीं गाड़ी में बीच में पेट्रोल ख़त्म हो जाए। इधर की साइड में भी कुछ बना हुआ है यार गाइस, देखो मुझे दिखाई दे रहा है पानी के बीच में, लेकिन इराकी भाई अभी वो नहीं दिखाएंगे, शायद हो सकता है बाद में दिखा दे यार, अभी रोकी नहीं उन्होंने गाड़ी। तो गाइस अभी हम लोग पहुंचने ही वाले हैं मेन बेस पे। ये देखो ये आ गया मेन बेस। वाह क्या बेस है यार। और मैंने बताया था ना जो मतलब अपडेट आई थी गोल वाली बेसल की, उसके बाद में ये बेस बनाया गया है। और ये क्या हो गया यार, मतलब मुझे गाड़ी के नीचे का इंजन ही दिखाई दे गया। चलो तो अभी देख लो जो मेन बेस है, इसको सामने से मैं आप सभी को दिखाता हूँ एक बार। ये देखो ये है मेन बेस और ये इसका फ्रंट है, मतलब सामने का मुंह, ठीक है। तो आप चलते हैं अंदर।
बाहर की साइड में लाइटें वाइटें लगी हुई है, लगता है कि शादी है किसी की। इधर की साइड में सोफे लगे हुए हैं और साथ ही साथ कुछ बॉक्स है। ओके, तो ये मतलब डेकोरेशन का आइटम है गाइस, ये अभी तक इस बेस में और लगाया जाएगा। वैसे इस बेस में कमी नहीं है यार गाइस कुछ भी। चलो तो यार भाई देखते हैं इधर की साइड में इस रूम में क्या है। इस बेस में रूम बने हुए हैं गाइस काफ़ी सारे, तो घूम घाम के देखना पड़ेगा कि कौन से रूम में क्या है। ये देखो लाइटें चल रही है गाइस। इस रूम में क्या है एक बार देखता हूँ, इसमें ये खाली है। अच्छा, इसमें भी कुछ आइटम अभी लगाया जाएगा, अभी तक तो ये समझ लो कार्य प्रगति पर चल रहा है गाइस। इसमें मैं जाके आ गया क्या यार? ओके पता नहीं यार, मैं भूल गया मैं जाके आया या नहीं आया। ये रूम भी खाली है। इधर की साइड से एक डोर लगाया गया है नया। हाँ यार वो मतलब पीछे के साइड निकलने का है, कार्य प्रगति पर चल रहा है अभी तक। इसके अंदर भी ओके, इसके अंदर डेकोरेशन का एक आइटम लगा हुआ है। इधर की साइड में वाह यार वाल पे कुछ लगा हुआ है, वो ज़बरदस्त है। इधर की साइड में कुछ मोबाइल लगे हुए हैं सेल करने के लिए। वैसे वो मोबाइल था या क्या था मुझे नहीं पता यार, मैंने तो ऐसे ही बोल दिया कुछ भी। तो यार इधर की साइड में भी रास्ता है, एक बार देखता हूँ मैं। अच्छा इधर की साइड में चेयर लगी हुई है, ड्रैगन चेयर। तो अभी ऊपर चलते हैं। इराकी भाई तो सोफे पर बैठ गए। वैसे ये जो कुछ अभी तक मैंने देखा है ना, ये बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है गाइस, मतलब एकदम मस्त। यहाँ पे भी लिफ्ट लगी हुई है, तो मतलब मुझे लग रहा है कि लूट जो है ना वो सारी की सारी ऊपर ही है। तो अभी मैं आ गया हूँ लिफ्ट पर और इराकी भाई भी मेरे साथ में आ चुके हैं। चलो तो ऊपर चलते हैं गाइस। ओके तो अभी हम लोग आ चुके हैं लूट रूम में और यहाँ पे काफ़ी सारे बॉक्स मुझे लगे हुए दिखाई दे रहे हैं। तो अब ध्यान से देखना गाइस, ये देखो भाई लूट के नाम पे गजब लूट। ये देखो शेल, ओ भाई गजब। ऑयल रिफाइनर पूरा का पूरा बॉक्स फुल। और यहाँ पे ये देखो, ये वो मतलब लाइटिंग स्वॉर्ड क्या होती है उसके लिए है। ये कैनन, ये ब्लू कार्ड, इसमें वायर है यार। एक बॉक्स ब्लू कार्ड का गाइस सोचो, और ये आधा बॉक्स पर्पल कार्ड का। कभी है आपके पास, मतलब कभी ऑपरेशन बेस में आपको इतने कार्ड मिले हैं? सोचो एक बार। मेरे पास तो एक दो कार्ड पड़े रहते हैं यार गाइस, क्योंकि इतनी मेहनत मैं करता ही नहीं हूँ यार।
ये देखो, ओ भाई नेटल देखो एक बार यार, अपने पास में तो बहुत ही कम पड़ी रहती है। और ये देखो वो क्या बोलते हैं एनिमल फैट काफ़ी सारा रखा हुआ है इधर की साइड में। अच्छा इधर की साइड में बाहर आ सकते हैं, यहाँ से देख सकते हैं बाहर का नज़ारा। अब उधर की साइड के बॉक्स देखते हैं गाइस। देखो दोनों साइड बॉक्स लगे हुए हैं, तो यहाँ से स्टार्ट करता हूँ। इसमें वुड है, इसमें भी वुड है। फार्मिंग ज़बरदस्त करते हैं यार। इसमें आयरन बार है, इसमें स्टोन है, इसमें आयरन है, लेकिन वो है मतलब आयरन माइन कच्ची है, इसको स्मेल्ट करना अभी तक बाकी है। इसमें सल्फर है, इसमें क्रूड ऑयल है भाई, मतलब पूरा बॉक्स फुल। मेरे पास में सिर्फ वो है ऑयल है, और वो भी मतलब एक बॉक्स, ठीक है। और इनके पास में क्रूड ऑयल है, ये देखो पूरा बॉक्स फुल। तो अगर इसको ऑयल रिफाइनर में डालेंगे तो कितना फ्यूल बनेगा। इसमें एमओ है और इसमें भी शॉटगन की एमओ है भाई। यहाँ पे मतलब हर चीज़ है ना बिल्कुल रेडी रखी रहती है, और पूरे बॉक्स के बॉक्स भरे हुए रखे रहते हैं। मतलब एमओ एमओ बनाने की तो ज़रूरत ही नहीं दो महीने तक तो। ये देखो चिकन विकन पता नहीं क्या क्या रखा हुआ है यार। और अभी यार लूट तो और भी होनी चाहिए वैसे, देखनी पड़ेगी यार, अभी ढूंढनी पड़ेगी मुझे लूट। अभी तक ऊपर जाने का और रास्ता है शायद, यहाँ से चलते हैं गाइस, ठीक है, क्योंकि यहाँ से भी हम लोग जा सकते हैं। लिफ्ट के साथ साथ मतलब सीढ़ी भी लगाई गई है। इस बॉक्स में देखते हैं खाली है। इसमें देखो बैरल रखे हुए हैं, इसमें शॉटगन बैरल, इसमें एसएमजी बैरल, इसमें राइफल बैरल। गाइस एक बार आपने देखा ये क्या है भाई, पूरा बॉक्स फुल राइफल बैरल्स है। ये लॉन्चर पूरा का पूरा बॉक्स फुल, इसमें भी लॉन्चर, और पता नहीं इसमें ये और आइटम क्या रखे हुए हैं यार, ये क्या है, मैं तो पहली बार देख रहा हूँ यार। हाँ मैंने मतलब ऐसे फ़ोटो में देखी है ये चीज़ें, लेकिन आज मतलब सच्चाई में भी देख ली। ऑपरेशन बेस में ये पता नहीं कैसे मिलता है। इसमें सल्फ़र पाउडर है और ये खाली है बॉक्स। तो गाइस एक बार आप लोगों ने अगर मतलब लूट पे ध्यान दिया होगा तो आप लोग भी ये सोच रहे होंगे कि भाई इतनी लूट कोई आदमी कैसे कर सकता है। अब देखो यार मतलब कितनी लूट है यार। इराकी भाई का तो बेस बहुत ही ज़्यादा, मतलब मैं तो क्या कहूँगा, मैं तो ये बोलूँगा कि वर्ल्ड का एक नंबर ऑपरेशन बेस है यार ये। हम तो कहीं नहीं लगते इनके आगे, इतनी लूट यार। ये देखो इलेक्ट्रॉनिक पार्ट्स, वहाँ पे वहाँ पे भी देखा था हमने, मतलब वो पहले मैंने एक बेस दिखाया था ना जहाँ पे फिश पकड़ने का पूरा सेटअप लगा हुआ है, वहाँ पे भी थे इलेक्ट्रॉनिक पार्ट्स और यहाँ पर भी है।
अब देखो मतलब यार लूट की कोई कमी नहीं है यहाँ पे, लेकिन कुछ लूट ऐसी भी है गाइस जो यहाँ पे अभी तक मुझे दिखाई नहीं दी है। हो सकता है कि वो कहीं और जगह रखी हुई हो, जैसे कि अभी ए आर गन है या फिर S M G, Uzi, shotgun, ये सब कुछ मैंने अभी तक देखी नहीं है। वैसे इराकी भाई के पास में पूरे के पूरे बॉक्स फुल रखे होंगे, ये मुझे पता है, लेकिन वो किसी और जगह रखे हुए हैं यार। इनके पास में ए आर गन की कोई कमी नहीं होगी यार। जब मेरे पास में दो बॉक्स फुल है तो इनके पास में तो आठ दस बॉक्स फुल होंगे यार। और ये क्या है, ये पक्षी राजा है, ये देखो इराकी भाई का। चलो तो यार ये तो बढ़िया है, लेकिन ये देखो बेस देखो यार, बेस भी बहुत ही ज़्यादा मस्त है यार, एक नंबर बेस है गाइस ये बिल्कुल। और देखो मतलब अगर डिजाइन की बात की जाए तो बिल्कुल नया डिजाइन है और बिल्कुल महल की तरह बना हुआ है। अब ये जो मतलब गोल वाला बेस है ना, ये अभी बनना स्टार्ट हुआ है, जब अपडेट के बाद में गोल बेसल आई है और गोल वाल आई है। इधर की साइड में हेलीकॉप्टर है गाइस, ये देख लो, और अलग-अलग तरह के हेलीकॉप्टर खड़े हुए हैं यहाँ पे। तो चलो एक बार हेलीकॉप्टर में बैठते हैं गाइस और इसको उड़ाते हैं। ऊपर से भी मैं आप सभी को दिखा देता हूँ एक बार बेस की, मतलब ऊपर की साइड से कैसा दिखाई दे रहा है बेस अपना। चलो तो अभी मैंने हेलीकॉप्टर का इंजन स्टार्ट कर दिया है और अब देखते हैं ऊपर की साइड में। ये हेलीकॉप्टर कुछ मतलब उड़ाने में मुझे ज़्यादा बढ़िया लगा यार। ये देखो इधर की साइड में कुछ अलग टाइप के भी हेलीकॉप्टर है यार। तो ये देखो यार गाइस, ऊपर की साइड से कुछ ऐसा सीन आता है ऑपरेशन बेस का। तो मुझे यार आगे की साइड से देखना है, पीछे की साइड से नहीं। अब देखो गाइस, थोड़ा सा इधर की साइड में मैं और लेता हूँ। तो देखो यार गाइस, अब जाके मतलब बेस पूरा दिखाई दे रहा है। पीछे की साइड में झाड़ आ गया। चलो ठीक है, थोड़ा आगे ही रहता हूँ मैं। मस्त दिखाई दे रहा है बेस एकदम। तो अभी गाइस मैं हेली से नीचे उतर आया हूँ और यहाँ पे दिखा रहा हूँ मैं आप सभी को कि देखो अलग-अलग टाइप के और भी हेलीकॉप्टर है यहाँ पे। और ये तो वो कार है जिससे हम लोग यहाँ पे आए थे। मैं एक बात बताऊँ गाइस इस कार की, मतलब मुझे तो ऐसा ही लगा यार, अब ये सच है या झूठ है मुझे नहीं पता। जब मैं इस कार की ड्राइविंग सीट पर बैठा ना तो इस कार का रंग बदल गया, और जैसे ही उतरा फिर से इस कार का रंग बदल गया। अब ये सच है या झूठ है, लेकिन मैंने तो अपनी आंखों से देखा था गाइस। चलो तो गाइस एक जगह रह गई थी, अब उस जगह भी इराकी भाई हमें ले आए हैं। यहाँ पे मतलब और कुछ ही नहीं है, सिर्फ इनकी कारें हैं और टैंक वैंक ये सब कुछ है।
ये देखो यहाँ पे इतनी सारी छः कार तो मुझे यहाँ पे सामने दिखाई दे ही रही है। चलो तो गाइस देख लो, ये तो है कार। और अब आगे निकलते हैं। ये एक तरह से पुल बना हुआ है, मतलब नीचे की साइड में पानी है और ऊपर से यहाँ पे रास्ता निकला हुआ है, तो एक तरह से पुल ही कहूँगा मैं इसे। और ऊपर लाइटें भी लगी हुई है। ये बाइक है भाई, ये देखो गजब की बाइक, दो इधर है और दो इधर है। ओके, और यहाँ पे और भी कार है। उधर की साइड में ट्रक खड़ा हुआ है, ये टैंक है, और इधर की साइड में भी ट्रक है और कार है। चलो तो गाइस ये भी मैंने आप सभी को दिखा दिया है। तो मतलब पूरा जो ऑपरेशन बेस है इराकी भाई का, वो पूरा का पूरा मैंने आप सभी को दिखा दिया, कोई भी चीज़ नहीं छूटी है। तो यार गाइस अगर इराकी भाई का ऑपरेशन बेस आप सभी को पसंद आया हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक करना यार, इनकी मेहनत के लिए तो ज़रूर लाइक करना यार, क्योंकि इन्होंने मेहनत काफ़ी ज़्यादा की है अपने ऑपरेशन बेस में। तो बस यार गाइस आज के लिए इतना ही। अगर आज का ये वीडियो आप सभी को पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, और जितने भी हमारे भाई लोग हैं जिन्होंने अभी तक भी हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से यार सब्सक्राइब कर लीजिए। हम मिलेंगे एक और न्यू गेम प्ले में, तब तक के लिए गुड बाय।